Good morning students, how are you बेटा? फाइन। अभी अपना रिवीजन का दौर चल रहा है, है ना? और अपन ने जो है मेधा का पाठ एक पूरा कर लिया, रिवाइज कर लिया, और पाठ दो की जो कहानी है बुद्धिमान कौन, उसको अपन ने पूरा पढ़ लिया। उसके बेटा अपन ने क्वेश्चन आंसर्स भी कर लिए हैं, कॉपी के भी कर लिए हैं, बुक के भी कर लिए हैं। अब आज इसकी आगे की Book Exersice अपन रिवाइज करेंगे, है ना। क्वेश्चन नंबर तीन, थ्री, प्रश्न तीन है, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो क वाला है डैश, कम पढ़ा लिखा था कौन, ज्ञानदेव की बोधिराम? बोधिराम। तो हम क में यहाँ पे लिखेंगे बेटा बोधिराम, बोधिराम पर टिक कर लीजिए आप लोग। उसके बाद है ख वाला, चारों मित्र जा रहे थे विदेश की देश, विदेश जा रहे थे ना, चारों मित्र विदेश जा रहे थे। ग वाला है ज्ञानदेव ने शेर को कर दिया, मृत कर दिया कि जीवित बेटा, जीवित कर दिया। और घ वाला है बोधिराम एक डैश पर चढ़ गया, दीवार पर कि वृक्ष पर, वृक्ष पर चढ़ गया, है ना। और उसके बाद है अंग वाला, हमें अच्छे बुरे का डैश होना चाहिए, क्या होना चाहिए, ज्ञान की मान, ज्ञान होना चाहिए, है, जानकारी होना चाहिए, है ना। उसके बाद है बेटा जीने की राह। जीने की राह में क्या है, आजकल लोग विदेशों में जाकर नौकरी करते हैं ताकि खूब पैसा कमा सकें। आप बड़े होकर विदेश में जाना चाहेंगे या अपने परिवार के साथ भारत में ही रहकर नौकरी या कोई काम धंधा करना चाहेंगे। दूसरा है बिना विचारे जो करे सो पाछे पछताए वाली कहावत के अनुसार कौन सा मित्र बच गया और क्यों। तो ये बेटा जीने की राह और रचना का संसार, ये थॉट प्रोसेस है। तो आपको क्रिएटिविटी के साथ हर चैप्टर के लास्ट में प्रश्न उत्तर कर लेते हैं, उसके बाद अपनी पसंद के दो प्रश्न लिख के उनके उत्तर लिखेंगे, उनको लिखेंगे आप अतिरिक्त प्रश्न, है ना। और उसके बाद एक कलरफुल पिक्चर बनाएँगे और इनमें से एक चीज़ लेंगे, उसको आप एक पैराग्राफ लिखेंगे, उसी से रिलेटेड आपको पिक्चर भी बनानी, तो आपकी कॉपी कलरफुल हो जाएगी, आपको बहुत अच्छा लगेगा। अब इसके बाद है बेटा भाषा की दुनिया। अब भाषा की दुनिया में सबसे पहले हैं श्रुतलेख के शब्द। उंगली लगाइए जहाँ हम पढ़ रहे हैं। पहला है विद्या, बुद्धि, इकट्ठा, अभिमानी, प्रभाव, विनाश, परिणाम, चमड़ा। तो इन शब्दों को उंगली लगा के दो से तीन बार आपको पढ़ना है और याद भी करना है, अपनी कॉपी में भी लिखना है, इसको तीन चार बार पढ़ना भी है और याद भी करना है। तो श्रुतलेख के शब्द अगर आप कर लेंगे ना बेटा याद अच्छे से, तो आपके रिटर्न वर्क में प्रॉब्लम नहीं आएगी, गलतियाँ नहीं होंगी। नंबर टू है, शब्दों के कुछ रूप उनके एक या अनेक होने का बोध कराते हैं। सिंगुलर, प्लूरल, इंग्लिश में इनको यही बोलते हैं। शब्दों का यह रूप वचन कहलाता है, नंबर्स। वचन के दो प्रकार होते हैं, एक वचन और बहुवचन। एक वचन क्या होता है देखिए, ये शब्द एक ही संख्या का बोध कराने वाले शब्द होते हैं। और बहुवचन, ये शब्द एक से अधिक संख्या का बोध कराने वाले होते हैं। जैसे इन शब्दों के बहुवचन रूप लिखिए, समझ में आया? अगर एक शब्द का बोध होता है तो एक वचन, और उसमें एक से अधिक लोगों का या अधिक का होने का पता चलता है तो वो बहुवचन कहलाता है, सिंगुलर प्लूरल। तो इन शब्दों के बहुवचन है विद्या, विद्या का बहुवचन विद्याएँ। ख है मांसपेशी, मांसपेशी का बहुवचन मांसपेशियां। तो मांसपेशी में यूं तो बड़ी की मात्रा लगी हुई है श में, लेकिन जब बहुवचन बनता है ना बेटा तो श में छोटी की मात्रा आ जाएगी और या के ऊपर चंद्र बिंदु। ग है अस्थि, अस्थि का बहुवचन अस्थियां। घ है चमड़ा, चमड़ा का बहुवचन चमड़े। अब इसके बाद है बेटा नंबर तीन, कुछ संयुक्त अक्षर हल चिन्ह का प्रयोग करके बनाए जाते हैं। हलन चिन्ह होता है बेटा, ये अक्षर के नीचे ऐसे छोटा सा कॉमा जैसा लगाते हैं, ये देखिए ट के नीचे लगा हुआ है, तो वो आधा अक्षर उच्चारित होता है। जब आधा होता है ना, उसको आधा शो करने के लिए हम नीचे उसमें कॉमा जैसा लगाते हैं, उसको हम हलंत कहते हैं, हल कहते हैं। तो जैसे ट आधा और ट पूरा, तो दोनों ट ट संयुक्त अक्षर हो गए। हल चिन्ह वाले संयुक्त अक्षरों से बना एक एक शब्द नीचे दिया गया है, उनके सामने ऐसे ही तीन तीन शब्द आपको लिखने हैं। जैसे द आधा और यह पूरा विद्या, तो हमें तीन शब्द लिखने, विद्यार्थी, विद्यालय और पद्य। ख वाला है आधा द और ध बुद्धि, बुद्धि से मिलते जुलते तीन शब्द हैं, बुद्ध, शुद्ध और वृद्ध, है ना। और ग वाला है आधा ट और ठ, ट आधा ठ पूरा, तो इकट्ठा, इकट्ठा से मिलते जुलते हैं हमारे पास लठ, पट्ठा और गट्ठर, ठीक है। अब है बेटा प्रश्न चार, इन शब्दों में जो व्यक्तिवाचक संज्ञा है उन पर गोले लगाइए। हमने आपको पहले भी समझा दिया व्यक्तिवाचक संज्ञा क्या होती है, जो किसी व्यक्तिगत किसी का नाम होता है उसको हम व्यक्तिवाचक संज्ञा कहते हैं। जैसे करनी इंटरनेशनल स्कूल, तो करनी व्यक्तिवाचक संज्ञा है, है ना, और स्कूल जातिवाचक। स्कूल खूब सारे हैं तो एक ग्रुप को बता रहा है स्कूल शब्द, लेकिन करनी एक ही है इसलिए वो एक को बता रहा है। तो जैसे इन शब्दों में जो व्यक्तिवाचक संज्ञा हमें गोला लगाना है, शेर, शेर भी व्यक्तिवाचक है, शेर जानवर है लेकिन उसका नाम है शेर, है ना। पाटलिपुत्र ये भी नाम है। प्राण नहीं, ज्ञानदेव ये भी नाम है, इसको हमने गोला लगा दिया। चमड़ा नहीं, मित्र नहीं, मित्र जातिवाचक में खूब सारे होते हैं, नगर भी खूब सारे होते हैं, ज्ञान, वृक्ष सब खूब सारे होते हैं। गुणीराम ये नाम है तो हमने इस पर भी गोला लगाना है। नंबर पाँच, इन शब्दों से वाक्य बनाइए। क है प्रभात, आपकी हेल्प के लिए बता रही हूँ, लेकिन बाकी आप अपनी खुद के पसंद के बनाएँगे। जैसे क, क वाला है प्रभात, प्रभात से वाक्य बन रहा है, प्रभात काल में चिड़ियाँ चहक रही थीं। उसके बाद है प्राण, प्राण से वाक्य बनता है बेटा, प्राण से क्या वाक्य बन रहा है हमारा? प्राण से वाक्य बन रहा है, ज्ञानदेव ने शेर में प्राण फूंक दिए। ये पेज नंबर आपका सत्रह है, है ना। और उसके बाद है शक्ति, भारत एक शक्तिशाली देश है। और उसके बाद है प्रयोग, हमें शक्ति का प्रयोग बुद्धिमानी से करना चाहिए, है ना। अब उसके बाद है देखिए ये वाला प्रश्न छः आएगा बेटा, प्रश्न छः, प्रश्न छः में क्या है? प्रश्न छः में है जो उत्तर सही हो उसके सामने सही का निशान लगाइए। तो ये आपका बहुविकल्पी प्रश्न होते हैं, मतलब अपनी चॉइस से उसका उत्तर लिखना होता है। तो पहला है क वाला, यह शब्द भाववाचक संज्ञा है। तो इसमें कौन सा है? मारकर, दिखावा और बुद्धिमान। तो दिखावा, दिखावे में दिखा, दिखावा करने का भाव हो रहा है तो दिखावा आपका भाववाचक संज्ञा है। नीचे बेटा ये प्रश्न थोड़ा सा गलत है, आपको बुक में सही करना पड़ेगा। और नई बुक वालों के पास शायद नहीं होगा, दोनों तरह की बुक्स हैं आपके पास, है ना। किसी के पास पुरानी, किसी के पास नहीं है। जिसका अगर गल, प्रश्न गलत है तो वो सही कर लेना। इस शब्द में र पदेन नहीं आया है, पदेन मैंने आधा र, र दो तरह से होता है, ऊपर जो लगता है वो आधा र होता है, जब र का उच्चारण आधा होता है तो बेटा वो ऊपर लगता है। जैसे कर्म, तो म पूरा है र पूरा है तो कहाँ लगा? म के ऊपर। और जैसे क्रम, क्रम में क की आवाज़ आधी आ रही है, र पूरा है तो वो कहाँ लगेगा? क के नीचे। आया समझ में? आधा र पूरा र, ऊपर वाला भी र है नीचे वाला भी र है, दोनों में क्या अंतर है? ऊपर जो लगता है वो आधा उच्चारण वाला होता है और नीचे जो र लगता है वो पूरे उच्चारण वाला। अब इस शब्द में र पदेन नहीं आया है, है ना। कुछ बुक में लिखा है आया है तो आप उसमें नहीं लगा लीजिए, क्योंकि मित्र, मित्र में पूरा र लगा है और पुनर्जीवित इसमें आधा र लगा है ऊपर, तो हम इसी को टिक करेंगे। क्रम, क्रम में भी पूरा पूरा र लगा हुआ है ना बेटा। अब ग है, इस वाक्य में रेखांकित शब्द एक वचन रूप में है। किसमें है? पहले वाले में, चौथा मित्र कम पढ़ा लिखा था। ये पेज अपना पूरा हो गया है। अब अपना पेज नंबर अठारह पर आ जाइए, पेज नंबर एटीन पर आप आएंगे। इसमें देखिए रचना का संसार, रचना का संसार में हमने आपको बताया था तीन चीज़ें हैं, तीनों में से आपको जो भी बहुत अच्छा लगता है आप अपनी पसंद का बना सकते हैं। देखिए नीचे इसमें चित्र भी है, शेर भी है, शेर को कलरफुल करके और इस कविता को लिख सकते हैं। चतुर चित्रकार वाली कविता शेर के बारे में है, और इसके अलावा आपको भी शेर की और कोई कविता आती है तो वो भी लिख सकते हैं। तो ये एज ए प्रोजेक्ट रहेगा तो आपको बहुत सुंदर लगेगा। तो आज की कक्षा अपनी यही समाप्त होती है बेटा, धन्यवाद।